चंबा जिला के सबसे खूबसूरत पर्यटन स्थल साच पास पर दो से अढ़ाई फीट के हिमपात के चलते पांगी घाटी को जाने वाला ये मार्ग पूरी तरह से बंद हो गया है और यहाँ से वाहनों की आवाजाही ठप है। हालाँकि भारी बर्फबारी से पांगी घाटी में पहले से ही जनजीवन अस्त व्यस्त है। ऐसे में प्रशासन ने पर्यटकों और आम लोगों को साच पास की तरफ़ ना जाने के निर्देश दिए हैं।
हिमाचल प्रदेश के पहाड़ी जिलों में हुई भारी बर्फबारी के बाद जहां जनजीवन पूरी तरह से अस्त व्यस्त हो गया है तो वहीं दूसरी ओर चंबा जिला के सबसे खूबसूरत पर्यटन स्थल पर बर्फबारी ने सफ़ेद चादर ओढ़ दी है और यहां दो से ढाई फीट के आसपास ताज़ा हिमपात हुआ है, जिसके चलते चंबा से पांगी घाटी को जाने वाला यह मार्ग अब पूरी तरह से बंद हो चुका है। अभी हम उसी इलाके में मौजूद हैं और आपको तस्वीरों के माध्यम से दिखाने का प्रयास करेंगे। ये चंबा जिला से पांगी की ओर जाने वाला साचपास मार्ग है, जहां पे दो से ढाई फीट के आसपास ताज़ा हिमपात हुआ है और इस मार्ग पर बर्फबारी होने के चलते मार्ग पूरी तरह से बंद हो चुका है और घाटी का संपर्क भी जिला मुख्यालय से कट हो गया है। हालाँकि चुराह प्रशासन ने लोगों से आह्वान करते हुए कहा है और खासकर जो सैलानी घूमने के लिए आते हैं उन्हें ये सख्त निर्देश दिए गए हैं कि बैरागढ़ से आगे जाने की जहमत ना उठाएँ। हालाँकि प्रशासन ने ये भी पुलिस को निर्देश दिए हैं कि जो बैरागढ़ पुलिस पोस्ट है उससे आगे किसी भी सैलानी को जाने की मनाही है, क्योंकि इस भारी बर्फबारी के बाद जहाँ एवलांच गिरने का खतरा रहता है तो वहीं कई दिक्कतें पैदा हो सकती हैं, तो ऐसे में लोग एहतियात बरतें। चुराह विधानसभा क्षेत्र से DD News के लिए मंजूर मोहम्मद की रिपोर्ट।